जय हिंद साथियों, नमस्ते, वंदे मातरम। आप सभी देख रहे हैं samadhanstudy, आप सभी का ही स्वागत है। साथियों आप सभी को बता दूं, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं स्टैटिक और मैटर्स के महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। जैसे कि NEET आपका आगामी है, उसी तरीके से PNST का भी एग्ज़ाम आपके लिए सिमिलर जो है डेट पर और मंथ पर है। तो मैं चाहा है कि मैं आपको जो है बेस्ट ही कंटेंट प्रोवाइड करूँ और ऑलमोस्ट आप सभी को पता है कि काफ़ी जो है सालों से आपको लगातार बेहतरीन से बेहतरीन क्लासेस हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं और लगातार आपसे बने हुए हैं। तो चलिए साथियों स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हमारे सारे महत्वपूर्ण क्लासेस अपडेट्स आपको समय रहते ही मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सेशन को शेयर भी किया करें आप लोग, जितने बच्चे जो हमसे लाइव जुड़ चुके हैं तो सेशन को शेयर जरूर किया करें ताकि आपके साथ, ठीक है, जैसे कि आप तो हैं परंतु आपके साथ जो भी बच्चे होंगे वो जो है उन तक हमारा यह जो है क्लास पहुंच सके। देखिए तो साथियों आज का पहला क्वेश्चन हमने स्टार्ट किया है। देखिए क्या बोला है, बोला गया है कि निम्न में से कौन सा सही है, निम्न में से कौन सा सही है। ताप में परिवर्तन होने पर जल और रासायनिक गुण समान रहते हैं परंतु भौतिक गुण परिवर्तित होते हैं। पाचन में परिवर्तन होने पर जल के रासायनिक गुण परिवर्तित हो जाते हैं परंतु भौतिक गुण समान रहते हैं। जब तापमान में परिवर्तन हो तो जल में रासायनिक तथा भौतिक गुणों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। ताप में परिवर्तन के साथ जल में रासायनिक तथा भौतिक दोनों गुण में ही परिवर्तन होते हैं। तो साथियों नोट करना ओके कि सही कथन कौन सा है। बर्फ जो होती है द्रव तथा वाष्प जल की विभिन्न अवस्थाएं हैं परंतु जल की सभी अवस्थाओं का रासायनिक संगठन समान रहता है। तो साथियों आपका जो राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर ए बनेगा कि तापमान में परिवर्तन होने पर जल के रासायनिक गुण समान होते हैं परंतु भौतिक गुण परिवर्तित हो जाते हैं। तो आपका जो राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर ए बन जाएगा। उसी तरीके से आगे आते हैं, अंतराणविक आकर्षण बल को कहते हैं अपकेंद्रीय बल या फिर वांडर वाल्स बल या नाभिकीय बल या यांत्रिक बल। तो जो है अंतराणविक आकर्षण बलों को वांडर वाल्स बलों के रूप में जाना जाता है। तो क्या right answer option number B होगा क्या? जी हाँ साथियों, जी हाँ बंधुओं, राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर बी होगा, ये नोट करके रखना है। एच टू ओ तथा एन ए मतलब आपका वाटर और पानी के बीच में आकर्षण बल को क्या कहा जाता है? एच बंद कहेंगे, आयनन आपका द्विध्रुवण बल कहेंगे या फिर आपका कहेंगे लंदन बल या फिर विद्युत बल कहेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। तो देखिए साथियों आपको नोट करना है, ओके, चीज़ों को सभी को नोट करके रखना है। तो एक आयनन तथा एक द्विध्रुव एच टू ओ के मध्य आकर्षण बलों को आयनन ध्रुवीय बल कहते हैं। क्या कहते हैं? आयनन आपका ध्रुवीय बल कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। क्या है साथियों, राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा, ये आपको ध्यान रखना है। परमाणु तथा अध्रुवीय अणु विद्युत रूप से सम्मिलित होते हैं तथा आपका द्विध्रुव आघूर्ण नहीं होता है, क्योंकि इनमें जो है इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक आवेश जो है अवसम्मित रूप से विपरीत रहता है। इनमें इलेक्ट्रॉनिक आवेश जो है अवर असम्मिलित रूप से जो है वितरित रहता है। इलेक्ट्रॉनिक आवेश अल्प समय के लिए विपरीत रहता है या उपरोक्त में से सभी होगा। तो साथियों हम लोग क्या कहते हैं, उपरोक्त सभी लगाते हैं, पर ये हमारी गलती होगी क्योंकि परमाणु तथा, ठीक है, परमाणु के साथ आपका अध्रुवीय अणु विद्युत रूप से क्या होता है, सम्मिलित होते हैं और तथा इसका कोई भी जो है द्विध्रुवण आघूर्ण नहीं होता है। तो आपका जो राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर ए बन जाएगा, ये आपको नोट करना है। ठीक है, चलिए वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। ठीक है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन नोट करिएगा। बोला है कि प्रकीर्णन बल या फिर आपका बंडल बल है वह आकर्षण बल जो दो अस्थायी ध्रुवण के बीच कार्य करता है, वह आकर्षण बल जो दो स्थायी द्विध्रुव के बीच कार्य करता है, वह आकर्षण बल जो दो स्थायी ध्रुव के बीच कार्य करता है, या वह आकर्षण बल जो दो स्थायी ध्रुव के बीच में कार्य करता है। तो साथियों सभी को नोट करना है और सभी को ध्यान रखना है। क्या क्या ध्यान रखेंगे हम लोग कि दो अस्थायी ध्रुव के बीच में या बीच के आकर्षण बलों को क्या कहते हैं, ब, जो है ब, आ, आपका जो इसे कहेंगे क्या, लंदन बल कहेंगे। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर क्या है, ए सही है ना आपका। ठीक है, कि वह आकर्षण बल जो दो अस्थायी ध्रुव के बीच में कार्य करता है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा विकल्प जो है सही होगा। तो आपका जो है लंदन बल प्रतिकर्षण बल होता है। लंदन बल न ही आकर्षण बल और न ही प्रतिकर्षण बल होता है।
अन्योन्य क्रिया ऊर्जा दो की अन्योन्यकारी जो है कणों के मध्य की दूरी के छठवें घात के व्युत्क्रमानुपाती होती है। जी हाँ साथियों, आपका जो राइट आंसर होगा, सही विकल्प का चयन करना है तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट, बिल्कुल सत्य आंसर होगा, ये आपको ध्यान रखना है। साथियों आपको बायोलॉजी की क्लास जो है कैसी लगती है जो मैम द्वारा प्रोवाइड की जाती है, ठीक है, तो वो कमेंट्स करके ज़रूर बताइए आप लोग, और थोड़ा उनको अप्रिशिएट करिए, थोड़ा उनका जो है मनोबल बढ़ाइए। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, द्विध्रुव द्विध्रुव ध्रुव बल रहने वाले अणुओं के मध्य होता है। तो जो है अस्थायी ध्रुव या अस्थायी द्विध्रुव, स्थायी द्विध्रुव, आंशिक द्विध्रुव या फिर होगा ए और बी दोनों। तो बंधुओं आपका जो राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर बी स्थायी ध्रुव, आपका स्थायी द्विध्रुव आपका राइट आंसर होगा, ये आपको नोट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आए हैं, क्या बोला है ध्यान दीजिए। इन्होंने बोला है द्विध्रुव के सिरों पर उत्पन्न आंशिक आवेश है। तो आंशिक आवेश जो है द्विध्रुव के सिरों पर उत्पन्न होता है और सदैव इलेक्ट्रॉनिक आवेश के 1.6 मल्टीप्लाई 10 पर माइनस नाइनटीन, ठीक है, कूलाम की से कम ही होता है। तो क्या राइट आंसर लगा दिया हमने, क्या ऑप्शन नंबर बी लगा दिया है क्या? जी हाँ साथियों, बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा। द्विध्रुव द्विध्रुव व अन्यो जो है क्रिया आपका लंदन बल की तुलना में प्रबल है, परंतु यह जो है आयन जो है आयन आयन अन्योन्य क्रिया की तुलना में जो है दुर्बल है, क्योंकि केवल आंशिक आवेश ही भाग लेते हैं, कुल आवेश सम्मिलित है या फिर अधिक विद्युत जो है विद्युत ऋणी भाग के आवेश ही भाग लेते हैं, उपयुक्त में से कोई भी नहीं। तो दूध आपका द्विध्रुव आपका द्विध्रुव द्विध्रुव अंतरक्रिया लंदन बलों को जो है तुलना में प्रबल होते हैं। तो आपका जो राइट आंसर है यह केवल आंशिक ही भाग लेते हैं, ऑप्शन नंबर ए साथियों। ठीक है, मैं चाहूँगा गाइस कि इस क्लास में एटलीस्ट 500 लाइक्स तो बनती है। ठीक है, आपको इस क्लास में इतने स्टूडेंट तो लगातार आपसे जुड़ ही रहे हैं, तो इतने लाइक तो जो है ऑब्वियसली बनती है।
निम्न चित्र पर विचार करिएगा। देखिए ठीक है, ये चित्र दिख रहा है आपको, एक तो हाइड्रोजन और क्लोरीन, हाइड्रोजन और क्लोरीन है। तो देखिए निम्न अन्योन्य क्रिया में कौन से दो अणु एच सी एल के मध जो है मध्य होते हैं। तो साथियों नोट करना है कि द्विध्रुव अंतर्क्रिया प्रदर्श आपका प्रदर्शित एच सी एल के दो अणु के बीच में होता है। तो दो अणु के बीच में होता है, ये आपको ध्यान रखना है। ओके, क्या अन्योन्य क्रिया, तो ऑप्शन नंबर ए, ये दो ध्रुव है और इनके बीच में ही अन्योन्य क्रिया होगी। Option number first is a right answer. लगातार आपके लिए जो है बेहतरीन कंटेंट प्रोवाइड किया जा रहा है, तो आप लोग जो है टेलीग्राम ग्रुप को जरूर जुड़िएगा, जरूर ज्वाइन कीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा जो है सत्य है? द्विध्रुव के मध्य दूरी बढ़ने के साथ आकर्षण बल में वृद्धि बढ़ती है। द्विध्रुवों के मध्य दूरी बढ़ने के साथ आकर्षण बल में कमी होती है। द्विध्रुवों के मध्य दूरी के कमी के साथ आकर्षण बल में कमी होती है। और साथियों नोट करना है कि द्विध्रुव के मध्य दूरी में कमी के साथ आकर्षण बल जो होता है परिवर्तित रहता है। तो द्विध्रुवों के बीच दूरी बढ़ने के साथ आकर्षण बल कम होता है। क्या बी आंसर आपका राइट आंसर होगा क्या? ओके, राइट आंसर की बात करें साथियों, बी आंसर बिल्कुल राइट आंसर होगा, ये सभी लोगों ने नोट कर पाया होगा। ठीक है, ओके, आगे बढ़े। नेक्स्ट देखिएगा, निम्न में से कौन सा सही है? स्थिर ध्रुवित अणुओं के मध्य द्विध्रुवण के अन्योन्यकारी ऊर्जा वन आर का क्यूब दूरी से संबंधित है। द्विध्रुवित ध्रुवित जो है अणुओं के मध्य ध्रुव ध्रुव ठीक मतलब द्विध्रुव द्विध्रुव अन्योन्यकारी ऊर्जा वन अपॉन आर सिक्स दूरी से संबंधित है। और विकल्प ए बी दोनों, जी हाँ साथियों, ये दोनों ही विकल्प जो होंगे बिल्कुल सही होंगे, बिल्कुल करेक्ट होंगे। साथियों पीडीएफ जो है डाउनलोड करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, आपको पीडीएफ इसका मिल जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग चर्चा करेंगे। क्या दिया है नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्थायी द्विध्रुव रखने वाले जो है ध्रुवीय अणुओं तथा स्थायी द्विध्रुव न रखने वाले अणुओं के मध्य किस प्रकार के आकर्षण बल कार्यरत होते हैं?
द्विध्रुव जो है, द्विध्रुव जो है बंधन बल या फिर द्विध्रुव प्रेरित या द्विध्रुव बल या फिर यच बंध क्या होगा? तो साथियों नोट करना है, सभी को नोट डाउन करना है चीज़ों को कि आपका जो राइट आंसर बनेगा वो बनेगा द्विध्रुव प्रेरित जो है द्विध्रुव बल। ओके, बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा, सभी ने सही कर पाया होगा। प्रेरित द्विध्रुव आघूर्ण निर्भरता करता है, स्थायी द्विध्रुव के जो है उपस्थित द्विध्रुव आघूर्ण हो, विद्युतीय जो है उदासीन अणुओं की ध्रुवता पर, विकल्प ए या बी दोनों पर, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो साथियों प्रेरित द्विध्रुव आघूर्ण स्थायी द्विध्रुव पर क्या करता है, यह उपस्थित द्विध्रुव आघूर्ण तथा विद्युत विद्युतीय उदासी उदासीन अणुओं के ध्रुवण क्षमता पर निर्भर करता है। तो आपका जो राइट आंसर होगा एक तो ए और बी दोनों ही राइट आंसर होगा, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, बोला है कि निम्न में से कौन से प्रकार के बंधों की द्विध्रुव द्विध्रुव अन्योन्य क्रिया की एक विशेष स्थिति होती है। तो नोट करिएगा कि एच बंध द्विध्रुव द्विध्रुव ओके जो है अंतरक्रिया की एक विशिष्ट स्थिति होती है। तो आपका जो है बोथ इसका राइट आंसर होगा। एच बंध एच एफ अणु के मध्य उपस्थित बंध, जल अणुओं के मध्य उपस्थित बंध या उपयुक्त सभी। तो जी हाँ साथियों, आपका जो राइट आंसर है वो उपयुक्त सभी ही होने वाला है, ये नोट करके रखना है। हाइड्रोजन बंध उन अणुओं के मध्य मिलता है जिसमें निम्नलिखित बंध उपस्थित होते हैं: अति ध्रुवीय, अध्रुवीय, दुर्बल ध्रुवीय या विकल्प ए या फिर विकल्प सी, दोनों ही होगा। तो हाइड्रोजन बंध उच्च ध्रुवीय बंधों युक्त अणुओं के जो है बीच में पाए जाते हैं। तो आपका जो राइट आंसर होगा अति ध्रुवीय। क्या राइट आंसर है साथियों? अति ध्रुवीय, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नोट करना है साथियों, और आपके लिए मैंने प्लेलिस्ट भी दे दिया है, आपको कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं है। लगातार आप लोग samadhanstudy के साथ बने रहिए। ओके, चलिए आगे बढ़े, सभी लोग जो है ध्यान दीजिएगा, ठीक है, चीज़ों पर ध्यान दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, देखिए नेक्स्ट है कि जो है द्रवों तथा ठोसों को संतुलित करना क्यों कठिन है? दूरी में कमी के साथ आकर्षण बल में या आकर्षण बल के परिणाम में वृद्धि होती है। दूरी में वृद्धि के साथ आकर्षण बल के परिणाम में वृद्धि होती है। दूरी में कमी के साथ प्रतिकर्षण बल में वृद्धि होती है या दूरी में कमी के साथ प्रतिकर्षण बल में कमी होती है। तो साथियों द्रव एवं ठोस जो है दबाने में कठोर होते हैं और क्योंकि प्रतिकर्षण बल का परिणाम दूरी घटाने के साथ बढ़ जाता है, तो आपका जो राइट आंसर है साथियों सी आंसर बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल सही है। थर्टी फाइव फोर्टी क्वेश्चन हम लोग इस क्लास में करेंगे और आई होप आई होप आपको बहुत मज़ा आएगा। ओके, चलिए आगे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन नोट करिएगा क्या है। क्वेश्चन में बोला है कि एक पदार्थ के अणुओं या परमाणुओं की गति के कारण निम्नलिखित में से कौन सा जो है ऊर्जा उत्पन्न होती है, मतलब कौन सी ऊर्जा उत्पन्न होती है? स्थैतिक ऊर्जा, ऊष्मीय ऊर्जा, आणविक ऊर्जा या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो साथियों तापीय ऊर्जा, काय की ऊर्जा जो है, जो कि जो है इसके परमाणु या फिर आपका अणुओं की गति से उत्पन्न होती है। आपका जो राइट आंसर होगा ऊष्मीय ऊर्जा। क्या होगा? ऊष्मीय ऊर्जा इज द राइट आंसर. सभी ने नोट किया होगा, सभी को नोट करना है। ऊष्मीय ऊर्जा सीधे किसके समानुपाती होती है? पदार्थ के आयनन, पदार्थ के द्रव्यमान, पदार्थ के तापमान या फिर विकल्प ए या बी दोनों के ही। तो तापीय ऊर्जा पदार्थ के तापमान के सीधे समानुपाती होती है। तो टेम्परेचर किसके साथियों? टेम्परेचर के। तो आपका जो राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर सी बन जाएगा, ये आपको नोट करके रखना है। नेक्स्ट पर आते हैं, जो, जो अणुओं के एक साथ अलग रखने के लिए क्रमशः गुण कौन से जाने जाते हैं? अंतराण्विक बल तथा स्थितिज ऊर्जा, अंतराण्विक बल तथा ऊष्मीय ऊर्जा, ऊष्मीय ऊर्जा तथा अंतराण्विक बल या स्थैतिक ऊर्जा तथा अंतराण्विक बल। तो अंतराण्विक बलों के कारण ही अणु पास पास में होते हैं। ओके, और सभी को नोट करना है कि जो आपका अंतराण्विक बल तथा ऊष्मीय ऊर्जा आपका राइट आंसर।
क्या होगा? बी आंसर करेक्ट सही है, बी आंसर करेक्ट होगा। आगे है, पदार्थ को तीनों अवस्थाओं के किसके मध्य जो है संतुलन का परिणाम है? अणुओं की जो है ऊष्मीय तथा स्थैतिक ऊर्जा के, अणुओं की जो है अंतराण्विक तथा स्थितिज ऊर्जा के। तो बंधुओं राइट आंसर पर चर्चा करेंगे कि अणुओं के अंतराण्विक बल तथा ऊष्मीय ऊर्जा के डी आंसर सही है, डी आंसर राइट है और सभी साथियों ने और सभी बंधुओं ने बिल्कुल कर पाया होगा। जी हाँ, बिल्कुल कर पाया साथियों। आसानी से गैस द्रवित हो जाता है जब उच्च तापमान पर ये अविस्तीर्ण हो या फिर निम्न तापमान पर अविस्तीर्ण हो, तो बताइएगा। तो गैसों को जो है केवल स्पीडन द्वारा द्रवित नहीं किया जा सकता, यद्यपि इनके अणु एक दूसरे के बहुत निकट आ जाते हैं। क्या होगा आपका जो राइट आंसर होगा? निम्न तापमान पर ये अविस्फीर्ण हो। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, बी राइट है, बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर करते हैं चर्चा। गैस अत्यधिक संपीड्य होती है, इन गुणों का कारण है इनके अणुओं के मध्य आकर्षण बल का नगण्य होना, अणुओं के मध्य आकर्षण बल का जो है सार्थक मान होना, भाग ले रहे अणुओं का उच्च घनत्व होना, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो घटक जो है अणुओं के बीच नगण्य आकर्षण बलों के कारण गैसें जो है अत्यधिक संपीड़ित होती है। आपका जो राइट आंसर है साथियों ऑप्शन नंबर ए होने वाला है। इनके अणुओं के मध्य आकर्षण बल नग जो है नगण्य होना, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट पर चर्चा करेंगे, क्या है इस, स्थिर ताप पर गैस की निश्चित मात्रा का दाब उनके आयतन के व्युत्क्रमानुपाती होता है और यह नियम है चार्ल्स का नियम, बॉयल का नियम, या फिर गैस लुसैक का नियम, या फिर होगा डाल्टन का नियम।
तो बॉयल का नियम क्या होता है? P समानुपाती V I sorry one by V होता है। टी फॉर जो है आपका स्थिरांक और एन पार जो है, चलिए P under root one by V. तो आपका राइट आंसर क्या है? आपका बॉयल का नियम क्या होगा? बॉयल का नियम इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिए बॉयल के या बॉयल के नियम को निम्न प्रकार दर्शाया गया है। P बराबर K into one by V. ठीक है, अब देखिए यहाँ पर क्या है, क्या बोला गया है, निम्न विकल्प में से कौन सा स्थिरांक के बारे में सत्य है। तो नोट करिएगा, K का मान गैसों की मात्रा पर निर्भर करता है और गैस का तापमान तथा इकाई में P तथा V के अभिव्यक्त किया जाता है। तो बी आंसर बिल्कुल सत्य होगा। ओके, ये आपको नोट करना है। देखिए ध्यान दीजिएगा। ठीक है साथियों, स्थिर ताप पर, स्थिर ताप पर दाब तथा आयतन के मध्य जो है ग्राफ कहलाता है। सम आयतन, समदाबी, समतापी या इनमें से कोई नहीं। तो स्थिर ताप पर दाब के सापेक्ष आयतन का ग्राफ समा जो है समतापी कहलाता है। क्या होगा? समतापी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ओके, क्या है? समतापी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, बॉयल के, बॉयल का नियम मान्य है जब P तथा V के मध्य ग्राफ दर्शाते हैं तो जो है मूल बिंदु से गुजरती हुई सीधी रेखा है, अंतःखंड के साथ सीधी रेखा है, एक्स अक्ष से गुजरती हुई परवलय रेखा है या मूल बिंदु से गुजरती हुई वक्रित रेखा है। तो साथियों आपको नोट करना है कि मूल बिंदु से गुजरती हुई सीधी रेखा है, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। P तथा वन बाय वी के मध्य खींचा ग्राफ जो है जो निम्न दर्शाता है। अब देखिए क्या क्या दर्शाएगा, तो नोट करिएगा कि पी टी थ्री बड़ा आ, सबसे बड़ा है, फिर उससे बड़ा आ, उससे छोटा टी टू है और फिर टी वन है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका ग्राफ बनेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बॉयल के प्रयोग से संख्यात्मक रूप से सिद्ध होता है कि गैसें अत्यधिक संपीड़ित होती है क्योंकि छोटे स्थान के जो है अणुओं की समान संख्या पाई जाना, बड़े स्थान के अणुओं की संख्या का पाया जाना है, छोटे स्थान के अणुओं की भिन्न भिन्न संख्या पाया जाना, ये उपरोक्त में से कोई भी नहीं। तो बॉयल का प्रयोग जो है मात्रात्मक रूप में गैस के जो है उच्च संपीड़न से सिद्ध करता है। ठीक है, तो आपका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए की छोटे स्थान में अणुओं की संख्या का जो है पाया जाना ऑप्शन नंबर ए होगा। गैसें जो है सघन हो जाती है निम्न दाब पर, उच्च ताप पर, उच्च दाब पर या विकल्प ए या बी दोनों पर ही। तो गैसें उच्च दाब पर अधिक घनी होती है। क्या ऑप्शन नंबर सी हमारा होने वाला है और सभी का राइट आंसर है। एक गैसे के घनत्व तथा दाब के मध्य स्थायी संबंध है। तो स्थायी संबंध की बात करें तो साथियों मैं ये स्थायी संबंध आपको बता दूं, ये होगा पी डी बराबर के पी के मल्टीप्लाई पी स्थिर ताप पर। ऑप्शन नंबर जो बन जाएगा आपका बी बन जाएगा। ठीक है साथियों, क्या है ऑप्शन नंबर बी। दो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चर्चा करेंगे क्या कि दो लीटर गैस को एक बार पर एक लीटर में 25 डिग्री सेल्सियस संपीड़ित करने के लिए आवश्यक न्यूनतम दाब की मात्रा आवश्यकता कितनी होगी। बहुत इजी क्वेश्चन है साथियों, क्या करेंगे तो देखिए पी वन वी वन बराबर पी टू वी टू, अब मान रख दीजिएगा। पी वन का मान कितना है साथियों वन है, मल्टीप्लाई वी टू का मान कितना है दो, वन है, पी वन का मान वन है, वी वन का मान दो है बराबर पी टू का मान तो निकालना है ओके, और वी टू का मान साथियों वन है। तो आपका जो राइट आंसर आएगा क्या दो बार आंसर आ जाएगा, क्या कितना दो बार। इतना इजी क्वेश्चन होता है, डिग्री सेल्सियस का हमें कोई काम नहीं है। ठीक है, चलिए अब ये नेक्स्ट जो क्वेश्चन होगा, हमारे कमरे के ताप पर एक गुब्बारे में हाइड्रोजन भरी जाती है, यह 0.2 बार से अधिक दाब होने पर यह फट जाता है। यदि एक बार गैस 2.27 लीटर आयतन अधिग्रहण करती है तो गुब्बारे को किस आयतन तक प्रसारित किया जाता है। तो एक आपके लिए होमवर्क रहेगा, इसके बाद मैं आपको कल सॉल्व करूंगा। ये न्यूमेरिकल है, कोशिश करूंगा साथियों आप सभी इसको बनाएं और कमेंट्स बॉक्स में अपना आंसर कमेंट्स करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट क्वेश्चन में। जय हिंद, वंदे मातरम।